वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इंक से पहले इंक से एति है? पहले है? कर दो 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 कर कर दो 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 कर मेरे बड़े भाई है हरीज जी यह बताएंगे फिर में बताएंगे फिर में बताएंगे अच्छा संगीत मेरे लोगों को मतलब टाइम पास नहीं और बहुत जल्दी वह नहीं कि शौर्ट सक्सेज वाला कोई रास्ता होंगे बढ़िया मुजिक देना चाहते हैं हैं जैसी और एक बड़ी कंपनियों की स्टार्टिंग हुई थी तो उसे साब से बड़िया रोमेंटेक और अच्छे सिंगर्स के साथ काम कर रहा है पहला गाना हमारा वंत रिखा ने गाया या बैठे हुए दूसरा गाना शवाब साबरी ने गाया तीसरा गाना मामे खान गा सब्सक्राइब कर देखा है कि रिदम धीवी होती है डाउन होती है लेकिन इस बार प्रवीन सर ने इसमें रोमेंस के साथ साथ एक अलगी मस्ती देती है तो यह उस टाइप का वीडियो है जिसमें फीचर कर रहा है अधाज जग्गा और अपरना एंड अमन तरिखा अलसू अमन फीचर कर रहा है भी डांस करेंगे थोड़ी देर पार रुपके जाना सब लोग तेखिए नया रूप आएगा अमन भाई तोड़ा सा बताईए गाने के बारे में कि कैसा एक्सपीरेंस रहा और अभी जब अधाज में आगया था कि गाना जो है फील से बर्कूर है बारिश का मौसम हो रखा है बारिश रहा जा रही और बारिश का ही गाना तो तो म्यूजिक जो है वो आपको थोड़ा पुराने 90s के दोर में लेके जाएगा म्यूजिक राइसा है जहां पर म्यूजिक और लिरिक् अधार उसी प्रकार का है आज कल जितना तक्चक तक्चक वाले महौल से हटके कुछ कर रहे हैं प्रवीन भाई और हरीश भाई मिलके बहुत खुशी है कि मैं इसका एक जिसा बना हूं तो मेरी बेस्ट विशी से नहीं है और बहुत अच्छा कर रहे हैं आकाश और अपना म तक दिसक्स करते हैं और हम लोग इस गाने को देख रहे हैं तो हम लोग इसकी कास्टिंग कर रहे थे तो हमें बड़े रोमेंटिक कपल जैसे फेस चाहिए थे हमारे नजर में एक दम आकाश आया आकाश का प्रोफैल आया आकाश में बहुत अच्छे हिट सीरियल किया है लगता है जो तो हमने तुरंट दोनों को कास्ट किया आज दोनों पर वीडियो शूट कर रहे हैं मुस्कॉर्भी में जुलाई फर्स्ट वीक में इसको रिलीस कर दूगा आपको एक बार फिर बलाऊंगा और अच्छी पार्टी दोंगा बड़ी वाली तारो अरु पलाएं अच्छा बेर रूम में आया मुझे सब बीज दिया के इस सद ये ट्रमांटेक वर इस लव और यूर है यह वाली प्रवीन प्रवीन के साथ पहली वीडियो है तो मैं को बहुत मज़ा आ रहा है पहले मिले हैं और इस इस फर्स आम वोकिंग वोग इस बोग अधिन आपको आपको हम इस नöst लगे मिले पुआ क्रीक नै थे ना रूक वोग व्यूडम स sok अधिने, क्षेशीया करे ते आपी अपे दिन की स्रें harmless यह था और अभर आपकिश्स था इनलों आपी नहीं पहले फ्स्वला, एंग इस बिंध पार इस अथे को अमने इस पर बी आपक रिपर तो उनके साथ भी I'm sure competition हो गाई लेकिन अलग कुछ नहीं होता बेस्ट काम तरो अलग डिफ्रेंट कुछ नहीं होता ये अलग नहीं होता लेकिन जितने लेवल चल रहा है मार्केट में सब में मेरे हिट गाने 50-50 पचास तो चाहिए तीसी रिजोजी वो सोनी हो भी सोनी का गाना भी हम अब यह कि यह मेरी घर की कंपनी है तो मैं जागे मैंनत करूंगा थोड़ी सी माँ थोड़ी सी कम करता है अब आपके आपके आपस आपके आपके सांग कर लिया देट साल के लिए लेकिन फिर आगे आप किसी को अपर साल करते हैं और जो चैलेंजिश को अब किसी वाठोश करना हो और सब नाम सुनके आते हैं सब्सक्राइब नाम सब्सक्राइब करते हैं करते हैं पर जैसे मेरे अपता करते हैं कितना जादा अप्रीडम है सुष करते हैं कि इससर का महुल आशाचता है बहुत खुल गया है भी महुल सिंगर्स के लिए मुजिशन के लिए कि हम यह सब अपनी मन चाही चीज़ प्रेजंट कर सकते हैं ओडिंस के सामिए पहले तो मुजिक लेबल के इसाब की चलना पुछता था आपको फिल्म में जो गाना मिलता है मैंने इतने भी गाना है तो इसा ही गाना है और एक्टर्स की दिमांड है फ्र everyday まमंता सभ्ड़ियों के ख़नीip है। प्रडक्शियन हाउस की डिमांड है। बहुत सारे लोगों की डिमांड बहुत सारे लोगों की एगो सथिस्पाही। फिल्म प्रोजेक इस कंवेंडेटं से लेंधा है उपे दिंचार सागे लोगोई। कोविट की वज़े से बहुत सारी प्रॉब्रम्स हुई है दुनिया भन में लेकिन एक ये चीज है जो अच्छी निकल के आई है एक फॉर आटिस्स कि हम अपनी आवास, हम अपना काम जो है वो विदाउट एनी मुजिक लेबल, पुख्ता मुजिक लेबल जैसे की प्रभीन में नाम लिए उसके बगएर हम अपना प्रेजन कर से और H&K मुजिक जैसी एक वनस्टोप शॉप है जहां पर आप अपना टैलेंट आप अपनी जो क्रिएटिविटी है जैसे गाने हम चाहते हैं प्रेजन करना ओडियंस को सुनाना जैसे लोगों को ओडियंस को सुनानी अच्छे भी लगते हैं आज कर आप देखिये आज़िगी का मुजिक अभी चलता है आटो बसे में अपना जितनी जनता है नाइटी नाइटी जन्टी नाइटी नाइटी तू से लेके 2000 के जनना मुजिक था अन इलेक्ट्रोनिक मैं काऊंगा और बहुत और और अर्गनिक अरिजन मुजिशिंस लाइटी नाइटी तो यहां पर भी करने की कोशिश है अन्य प्रवीन भाई अमेशा जहां पर जहां पर भी हाथ लगाते हैं वह सुना हो जाती है जीज़ और बहुत पॉजिटिव इंसान है और जितनी भी शिदद्द से काम करते हैं लोग उनको हमे किनक्टिवी हो यह गाना जुलाई फर्स्ट वीप में रिलीज हो जाएगा मुझे लगता यह गाना एकदम एरा को चेंज कर देगा अब फिर लिरिकल वेल्यू बढ़ जाएगी कंपोजिशन की वेल्यू बढ़ जाएगी और लोग फिर से और दूसरी चीज किया है कि गान अंधेरी में जादा बचता है और उसके बाद अंधेरी से बाहर वो निकलता नहीं वहीं हिट हो जाता है वहीं फ्लॉप होके खतम हो जाता है बट मैं एक बार जम्मू गया तो मैं अपने शुक्रिया शुक्रिया सुनना था पहाड़ों पे चुरते हुए तो बढ़ा उसी कि तो कभी मरी नहीं है ना हो इस जबाने चलते हैं अज अमन रोमेंटिक गाने गारा आया अर्जीत सिंगा दोर आया अरजी क्या गाने सब्सक्रियाइट है साल में दो आइटम चलते बागी 98 तो इसके लगा रहें तो क्या आप आप आपके सोचेगे कि रीक्रियेशन भी करेंगे मेरा तो गाने आज से पंदरा साल पहले किये थे वो रिक्रियेट होना भी शुरू हो गए मेरे जीते जी रिक्रेशन हो रहा है तो चलता रहेंगे सब से यह सब करेंगे खादा रहेंगे जाएंगे जैसा की प्रावीन जी ने गहा है जैसा की प्रवीन जी ने गहाँ once it's released but one thing I just met Aman today jab मैंने गाना सुना धना what you just said it's 90s feel that was the first thought that I had suddenly like this is 90s this is not aaj ka era yeah so yeah next project would be with Praveen ji Harish bhai sab ke zaati जैसे इन्होंने बोला कि 90s ka era वापस आगया अभी लोग हो ही सुनना चाते हैं लोग बोर हो चुके अभी मतलब दिन्चक दिन्चक सौंग सुनके सुनना चाहूंगे और चीजे में देखना चाहूंगे कि प्रवीन जी और भी music videos लेके आएंगे market में सो मेरी best wishes हमेशा है एच के music के साथ अभी आज एक big announcement और करना चाहते हैं उसर announcement आप कर तो तो इस तो अपने कंधे पर ले लो आपने अभी एक big announcement हमारे यह है कि हम आपको फिर बुला रहे हैं July 1st week में 27 July से shooting स्टार्ट हो जाएगी और हमारे प्रोजेक्ट बहुत बढ़ा historical floor पे जा रहा है जिसका title है जैपुरिया इश्क जिसमें आपको पाखिजा करेंगे तो समय आपनों को इन्वाइट करेंगे आपनों को बुलाएंगे शुटिंग जैपुर कुशकर में करेंगे अब सब्जेक्ट में रिवील नहीं कर सकता क्योंगे कि मैंने अगर रिवील किया कोई दूसरा बनाना शुरू कर देगा एक हिस्टोरिक सब्जेक्ट है बहुत अगों बनेंगे और सबसे जाए मेरी जो पूरी टीम है मैं सब को बिचार ये मेरे संग सब सोते ही नहीं इनको सोनी नहीं देता हूं समझे तो यह बहुत अच्छी इनको अप इंटर्वी लोगे तो मेरी शिकायता करेंगे चांगे और सब्सीत में लोगे सब्सीति दूसरे इनके अपने सार काम करने वालों को भी एक्जेक्ली वैसा ट्रीट करते हैं जैसे अपनी फैमिली को ट्रीट करते हैं इनके लिए हमेशा दो फैमिली रही है एक बीबी बच्चे माबाप और दूसरे हम लोग क्याते हैं आप मेरी extended family हो आप लोग मेरे साथ काम नहीं करते हैं उतना ही द्यान हमारा भी देते हैं जित आए नहीं क्या क्या किसे हुए तुमने सुनाए नहीं अब की बर साथ में तो तुम आए नहीं क्या क्या किसे हुए तुमने सुनाए नहीं चलो अब दिल को बेकरार करते हैं अगली बारिश का इंतिजार करते हैं जलो अब दिल को बेकरार करते हैं अगली बारिश का इंतिजार तो यह मतलब पूरी टीम लगी हुई है समय जो आपको हर महीने दो तीन प्रोड़क्ट दीगे